जितनी भी टेस्ट सीरीज चैनल पर चल रही हैं सबका प्लेलिस्ट बना रखा है, वो लिंक हर वीडियो के नीचे, हर टेस्ट के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। बात हो रही है इनमें से किसी एक नदी की। तो क्वेश्चन नंबर वन है, यह नदी दक्षिण में सतपुड़ा और उत्तर में विंध्याचल श्रेणी के मध्य भ्रंश घाटी से बहती हुई संगमरमर की चट्टानों में खूबसूरत महाखंड बनाती है। उपरोक्त कथन किस नदी से संबंधित है? किसकी बात हो रही है बताइए? ये बात हो रही है नर्मदा नदी की। देखिए नर्मदा और तापी जो हैं दोनों के दोनों एस्चुरी बनाती हैं, याद रखना। तो नर्मदा नदी का उद्गम है अमरकंटक पहाड़ी के पश्चिम पार से होता है और दक्षिण में सतपुड़ा और उत्तर में विंध्य श्रेणियों के मध्य में ये भ्रंश घाटी में बहती है, मतलब रिफ्ट वैली में बहती है। वो बहती हुई जबलपुर के निकट भेड़ा घाट में संगमरमर के सैलों में यह नदी गहरे गार्ज में बहती है तथा जहाँ यह नदी तीव्र ढाल से गिरती है और वहाँ धुआंधार प्रपात का निर्माण करती है। तो धुआंधार प्रपात किस नदी पर स्थित है, अलग से प्रश्न बनाएगा तो आंसर उसका नर्मदा नदी पर। लगभग 1312 किलोमीटर दूरी तक बहने के बाद यह भड़ोच के दक्षिण में अरब सागर में मिलती है और 27 किलोमीटर लंबा ज्वारनमुख बनाती है। क्वेश्चन नंबर टू है, फिर से किसी रिवर की बात ही हो रही है। यह नदी चंद्रा और भागा दो सरिताओं से मिलकर बनती है। ये सरिताएं हिमाचल प्रदेश के केलांग के निकट तांडी में आपस में मिलती हैं, इसलिए इसे चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। उपरोक्त विवरण किस नदी से संबंधित है? तो इस बार आंसर हो जाएगा चिनाब रिवर। तो देखिए चिनाब नदी जो है चंद्रा और भागा दो सरिताओं से मिलने से बनती है और जिसे आगे चंद्रभागा के नाम से जाना जाता है। चिनाब नदी जो है वो सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, गंगा नदी का उद्गम स्रोत कहाँ पर है? तो तो पता होगा सभी को, गंगोत्री हिमनद से निकलती है गंगा और यमुनोत्री हिमनद से निकलती है यमुना। सबसे बड़ी नदी है इंडिया की, 2525 किलोमीटर बहती हुई कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। तो गंगा नदी उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी जिले में गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद जो 3900 मीटर की ऊंचाई पर है उससे निकलती है और अपनी द्रोणी और सांस्कृतिक महत्व दोनों के दृष्टिकोण से भारत की सबसे महत्वपूर्ण रिवर है ये। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सी गंगा की सहायक नदियां हैं इनमें से? तो कौन कौन सी है गंगा की सहायक नदियाँ? गंडक है गंगा की सहायक नदी और रामगंगा भी है, और कौन कौन सी है इनमें से? और सोन भी है। तो पहला दूसरा हो जाएगा यहाँ पर आंसर, पहला दूसरा तीसरा, बेन गंगा नहीं है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं?
तो दिहांग, लोहित, मानस और रांगो सांगपो, इसके बाद अगर देखा जाए तो सुबनसिरी, धनश्री, ये सब की सब ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ हैं। तो उपरोक्त सभी डी आंसर हो जाएगा इसका। तो देखिए ब्रह्मपुत्र की प्रमुख सहायक नदियाँ सुबनसिरी, तीस्ता, मानस, दिहांग, दिबांग और रांगो सांगपो, लोहित, सुबनसिरी, कामेंग आदि हैं। और तिब्बत की रांगो सांगपो ब्रह्मपुत्र नदी के दाहिने तट पर मिलने वाली एक प्रमुख नदी है। और हिमालय के गिरिपद में यह सिसंग के नाम से निकलती है और दक्षिण पश्चिमी दिशा में बहते हुए इसके बाएं तट पर इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ दिबांग या सिकांग और लोहित मिलती हैं। सरदार सरोवर परियोजना अवस्थित है कहाँ पर? सरदार सरोवर परियोजना ये नर्मदा नदी पर ही अवस्थित है। तो सरदार सरोवर परियोजना गुजरात में है, नर्मदा रिवर पर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कोसी नदी के द्वारा बिहार में भारी तबाही मचाई जाती है, क्या है इसका प्रमुख कारण? देखिए कोसी नदी द्वारा पर्वतों से भारी मात्रा में अवसाद लाकर मैदानी भाग में निक्षेपित कर दिए जाते हैं, इसी कारण कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। तो हिमालय क्षेत्र की नदियाँ मैदानी भाग में सर्पाकार मार्ग में बहती हैं और अपना रास्ता बदलती रहती हैं। कोसी नदी, जिसे बिहार का शोक, सौरव बिहार भी कहते हैं, अपना मार्ग बदलने के लिए कुख्यात है। विख्यात नहीं है, कुख्यात है अपना मार्ग परिवर्तित करने के लिए। यह नदी पर्वतों के ऊपरी क्षेत्रों से भारी मात्रा में अवसाद लाकर मैदानी भाग में जमा करती है। इससे नदी का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। वह परिणाम स्वरूप नदी अपना मार्ग बदलती रहती है, इधर उधर बहेगी तो बाढ़ ही आएगी। आठवां प्रश्न है, हिमालय पर्वत श्रृंखला की किन दो श्रेणियों के बीच सिंधु नदी अपवाहित होती है? तो लद्दाख और जास्कर में अपवाहित होती है ये। तो सिंधु नदी का उद्गम तिब्बत क्षेत्र के कैलाश पर्वत श्रेणी में बोखरचू के निकट एक हिमनद से होता है। तिब्बत में इसे सिंगी खबांग अथवा शेरमुख कहते हैं। लद्दाख व जास्कर श्रेणियों के बीच से यह नदी उत्तर पश्चिमी दिशा में बहती हुई लद्दाख और बाल्टिस्तान से गुजरती है और लद्दाख श्रेणियों को काटे हुए काटते हुए जम्मू और कश्मीर में गिलगित के समीप एक दर्शनीय महाखंड का निर्माण करती है। देखिए एक्सप्लेनेशन बहुत बड़ी बड़ी है, देखा जाए तो कम से कम साठ साठ अस्सी अस्सी शब्दों की है। अगर इसको लिखने बैठोगे तो आधा पेज से ऊपर बढ़ जाएगा। अगर कुछ छूट जाता तो अच्छे से इसको पॉज करके रिवाइज कर लेना फिर से। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से सिंधु की कौन कौन सी सहायक नदियाँ सुलेमान श्रेणी से निकलती हैं? कौन कौन सी हैं वो? तो गोमल है, इसके बाद श्योक है, नुब्रा है और बिबोआ है। तोची नहीं है, तो तोची को एलिमिनेट करके क्या आंसर निकलता? बिल्कुल निकलता। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो पहला, दूसरा, पांचवा, देखिए सी है, सी, ये बी, ये तो बी निकला ना, तो ये हो जाएगा पहला, दूसरा, पांचवा। गोमल है, तोची है, श्योक है, गोमल है, तोची है, श्योक नहीं है और बिबोआ है।
फॉन्ट का असली है ए, बी यहाँ होना चाहिए, सी यहाँ, डी यहाँ, लेकिन ये ए बी उल्टा हो रहा है तो द्वंद्व पैदा हो रहा है। तो इसका आंसर वन टू फाइव है। तोची भी है, गोमल भी है, तोची भी है और बिबोहा भी है। श्योक नहीं है, नुब्रा नहीं है, तो सी है इसका आंसर। तो सिंधु नदी की सहायक नदियाँ जो सुलेमान श्रेणी से निकलती हैं, खुर्रम, तोची, गोमल, बिबोआ और संगर हैं। ये नदी सिंधु नदी के दाहिनी तट पर मिलती हैं। काबुल भी सिंधु की महत्वपूर्ण सहायक नदी है जो सिंधु के दाहिनी तट पर मिलती है। सिंधु की बहुत सी सहायक नदियाँ हिमाचल प्रदेश से निकलती हैं, जैसे श्योक हो गई, गिलगित, जास्कर, हुंजा, नुब्रा, शिंगार, गास्टिन वे द्रास हैं। अब दसवां प्रश्न क्या कहता है, कथन और कारण वाला आ गया। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालय अपवाह तंत्र से पुराना है क्योंकि प्रायद्वीपीय नदियां प्रौढ़ावस्था में हैं तथा इन नदियों की घाटी चौड़ी और उथली है। तो ए और आर दोनों सही हैं, स्पष्टीकरण भी करता है, तो ए हो जाएगा इसका आंसर। तो प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र हिमालय अपवाह तंत्र से पुराना है। यह तथ्य नदी की प्रौढ़ावस्था और नदी घाटियों के चौड़ा व उथला होने से प्रमाणित होता है। अतः कथन व कारण दोनों सही हैं और स्पष्टीकरण भी करता है। क्वेश्चन नंबर बारहवां प्रश्न है, अपवाह क्षेत्र के घटते क्रम के अनुसार प्रायद्वीपीय नदियों का कौन सा क्रम सही है? तो कौन सा क्रम इसमें सही हो जाएगा? गोदावरी, कृष्णा, महानदी और Kaveri. Answer number B correct है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी। तो गोदावरी का जो अपवाह क्षेत्र है वो तीन दशमलव एक तीन लाख वर्ग किलोमीटर है और कृष्णा नदी का अपवाह क्षेत्र है दो दशमलव फाइव नाइन लाख किलोमीटर, लाख वर्ग किलोमीटर और महानदी का अपवाह क्षेत्र है एक दशमलव चार दो लाख वर्ग किलोमीटर और कावेरी नदी का अपवाह क्षेत्र है इक्यासी हज़ार एक सौ पचपन वर्ग किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत में है ही नहीं? कौन सी रिवर है वो? तो व्यास, चिनाब, रावी सब भारत में है, लेकिन सतलज नदी भारत से नहीं निकलती, ये तिब्बत से निकलती है। तिब्बत में जो मानसरोवर झील है उसके निकट एक राक्षस ताल या राक्षस ताल झील है, वहाँ से निकलती है। फिर से कथन और कारण वाला क्वेश्चन आ गया है। कावेरी नदी प्रायद्वीप की अन्य नदियों की अपेक्षा कम उतार चढ़ाव के साथ लगभग पूरे साल बहती है। कारण क्या है इसका? क्योंकि कावेरी नदी का अपवाह क्षेत्र के ऊपरी जल ग्रहण क्षेत्र में दक्षिण पश्चिमी मानसून गर्मी और निचले क्षेत्रों में उत्तर पूर्वी मानसून सर्दी से वर्षा होती है। तो करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, स्पष्टीकरण भी करता है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो इस एक्सप्लेनेशन को अच्छे से रिवाइज मार लेना। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, द्वार स्थलाकृति पाई जाती हैं। कहाँ पर पाई जाती हैं द्वार स्थलाकृतियाँ? ये दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय में पाई जाती हैं द्वार स्थलाकृतियाँ। तो देखिए दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय बाकी हिमालय क्षेत्र से भिन्न है क्योंकि यहाँ द्वार स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं जिनका उपयोग चाय बागान लगाने के लिए किया गया है। यहाँ की प्राकृतिक दशाओं जैसे मध्यम ढाल, गहरी जीवाश्म युक्त मिट्टी, संपूर्ण वर्षा और वर्षा का होना शीत ऋतु, मंद शीत ऋतु का फ़ायदा उठाकर अंग्रेजों ने यहाँ चाय के बागान लगाए थे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, मोनपा, डफला, अबोर, मिशमी, निशी और नागा क्या हैं ये? ये हैं उत्तर पूर्वी भारत की जनजातियाँ, ट्राइब्स हैं ये, अबोर, मिशमी, निशी, नागा, डफला, मोनपा। भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में स्थित अरुणाचल प्रदेश की मुख्य विशेषता यह है कि यहाँ बहुत सी जनजातियाँ निवास करती हैं। इस क्षेत्र में पश्चिम से पूर्व में बसी कुछ जनजातियाँ इस प्रकार हैं: मोनपा, डफला, अबोर, मिशमी, निशी, नागा। इनमें से ज़्यादातर जनजातियाँ झूम खेती करती हैं और झूम खेती पता ही होगा पर्यावरण की शत्रु है, जिसे स्थानांतरित कृषि या स्लैश या बर्न कृषि भी कहा जाता है, मतलब काटो, साफ करो, फिर जला दो। यह क्षेत्र जैव विविधता में धनी है जिसका संरक्षण देशज समुदाय ने किया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, लेकिन वो झूम कृषि से बर्बाद हो रहा है ना सारा जैव विविधता। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, हिमालय पर्वत की पूर्वी पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम में सजाइए जरा। उत्तर से दक्षिण की क्रम मतलब नॉर्थ टू साउथ सजाना है, तो पटकाई बूम आएगा, उसके नीचे आओगे तो नागा पहाड़ियाँ, फिर आएगा मणिपुर पहाड़ियाँ, उसके नीचे है मिजो पहाड़ियाँ। तो हिमालय पर्वत श्रृंखला की पूर्वी पहाड़ियों का उत्तर से दक्षिण की ओर अगर सही क्रम देखा जाए तो पटकाई बूम, नागा पहाड़ियाँ, मणिपुर पहाड़ियाँ, मिजो या लुसाई पहाड़ियाँ। यह एक नीची पहाड़ियों का क्षेत्र है जहाँ ज़्यादातर पहाड़ियाँ छोटे और बड़े नदी नालों से अलग होती हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है, बराक रिवर किस राज्य की एक महत्वपूर्ण नदी है? किन राज्यों की बताइए? तो मणिपुर और मिजोरम। देखिए मणिपुर की पहाड़ियों से निकलने वाली बराक नदी जो है मणिपुर और मिजोरम की एक प्रमुख नदी है। बराक नदी मेघना नदी की एक मुख्य सहायक नदी है और मणिपुर के पूर्वी भाग में बहने वाली नदियाँ चिंदविन नदी की सहायक नदियाँ हैं, जो कि म्यांमार में बहने वाली इरावती नदी की सहायक नदियाँ हैं। तो किस तरह से देखिए तंत्र चल रहा है, ये चिंदविन की सहायक नदी है, चिंदविन म्यांमार में बहने वाली इरावती की। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट निम्न में से किन पहाड़ियों में आपस में मिलते हैं? ये इंपॉर्टेंट है लेकिन बहुत आसान भी, क्योंकि बहुत बार पहले पूछा हुआ है। इसका आंसर है नीलगिरी की पहाड़ियाँ। और वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट मिलते हैं कहाँ पर? नीलगिरी की पहाड़ियों में। अंतिम प्रश्न की तरफ अग्रसर होते हैं, पूर्वी घाट का विस्तार है कहाँ पर? कहाँ पर है? चार ऑप्शन दिए हैं। महानदी घाटी से दक्षिण में नीलगिरी तक है इसका विस्तार। तो पूर्वी घाट का विस्तार महानदी घाटी से।